Hello Ghantians, my name is Rishi Arora and you are watching Be Ghent. इस video में हम बात करेंगे कि हमारे फेस टाइप के हिसाब से हमारे ऊपर कौन सी sunglasses या स्पेक्स अच्छी लगेंगी। इस वीडियो की रिक्वेस्ट आई थी इंस्टाग्राम पे मनम सैनी भाई द्वारा, लेकिन जैसे कि मैं ट्राई करता हूँ कि Be Ghent पे जो भी वीडियो आए वो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करे विदाउट एनी कॉम्प्लिकेशन। तो इस वीडियो में भी हम सीखेंगे एक tip, trick, hack, solution, you can call it whatever you want, लेकिन इससे आपको इंस्टेंटली पता चल जाएगा कि जो स्पेक्स या sunglasses आपको पसंद हैं वो आपके लिए बनी हैं या नहीं। तो मेक श्योर कि ये वीडियो आप लास्ट तक देखें। उससे पहले आपको पता है आपको क्या करना है। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ subscribe and like. So let's start. इस वीडियो में हम फेस शेप्स के बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि फेस शेप्स के हिसाब से sunglasses को डिसाइड करना यार बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे सिर्फ दो चीज़ों के बारे में। एक है हमारे फेस की लेंथ और विड्थ, दूसरा है हमारे जॉ बोन की स्ट्रक्चर। That's it. अगर आपके फेस की लेंथ फेस की विड्थ से ज़्यादा है तो जो आपको sunglasses पहननी है मेक श्योर कि उसकी लेंथ भी ज़्यादा हो, शॉर्ट लेंथ वाली ग्लासेस नहीं पहननी। और अगर आपके फेस की लेंथ और विड्थ ऑलमोस्ट सिमिलर है, ज़्यादातर ऐसा केस स्क्वायर फेस या राउंड फेस में होता है, तो जो आपको sunglasses पहननी है वो पहननी है शॉर्ट लेंथ वाली या फिर मीडियम लेंथ वाली। जैसे कि ये दो फोटोज हैं सलमान खान की। अब सलमान खान की फेस लेंथ फेस विड्थ से ज़्यादा है, तो यानी कि कौन सी गॉगल्स पहननी है जिनकी लेंथ ज़्यादा हो। एंड मेरे हिसाब से लेफ्ट हैंड साइड वाली ग्लासेस सलमान खान के ऊपर ज़्यादा अच्छी लग रही हैं क्योंकि उनकी लेंथ ज़्यादा है और वो सलमान खान के फेस को बिल्कुल बैलेंस कर रही हैं। Same is for Shahrukh Khan, same case is for John Abraham. तो ये बात होगी sunglasses की लेंथ के बारे में। अब बात करते हैं sunglasses की विड्थ के बारे में कि हमारी sunglasses की विड्थ कितनी हो कि वो हमारे फेस पे अट्रैक्टिव दिखे। यार sunglasses की विड्थ का हिसाब किताब ना बहुत सिंपल है। हमारे sunglasses की विड्थ हमारे चीक बोन के बराबर होनी चाहिए, क्योंकि अगर sunglasses की विड्थ चीक बोन से बड़ी होगी उससे क्या होगा कि हमारा चेहरा चुन्नू सा दिखेगा, और अगर हमारे sunglasses की विड्थ चीक बोन से कम होगी उससे क्या होगा कि हमारा चेहरा थोड़ा बड़ा बड़ा दिखेगा। जैसे कि अगर मैं ऐसी ग्लासेस पहनता हूँ जो ग्लासेस मेरी चीक बोन से बड़ी हैं, देख रहे हैं मेरा चेहरा ऑटोमेटिकली छोटा सा दिखना शुरू हो जाता है। और अगर मैं ऐसी ग्लासेस पहनता हूँ जो बिल्कुल मेरे चीक बोन के बराबर हैं, ये ज़्यादा अच्छी और अट्रैक्टिव दिखती हैं। वहीं अगर मैं ऐसी ग्लासेस पहनता हूँ जो चीक बोन से छोटी हैं, इससे क्या हो रहा है कि फेस थोड़ा बड़ा बड़ा दिख रहा है। ये फोटो है मेरे एक दोस्त की। अब यहाँ पे देखें, एक फ़ोटो में भाई ने जो sunglasses पहनी है वो अपने बिल्कुल चीक बोन की विड्थ के हिसाब से पहनी है, और दूसरी तरफ जो sunglasses पहनी है वो अपनी चीक बोन की स्ट्रक्चर से थोड़ी छोटी पहनी है। तो आप बताएं कौन सी ज़्यादा अच्छी लग रही है।
मेरे हिसाब से जो अपनी चीक बोन की स्ट्रक्चर के हिसाब से पहनी है, क्योंकि उसमें फेस बिल्कुल इवन और बैलेंस लग रहा है। लेकिन दूसरी में क्या लग रहा है, फेस बहुत बड़ा लग रहा है और ग्लासेस बहुत छोटी लग रही है। अब बात करते हैं जॉ बोन स्ट्रक्चर के बारे में। यहाँ जॉ बोन स्ट्रक्चर का क्या काम है। sunglasses को डिसाइड करते वक्त बस इतना ध्यान रखें कि जॉ बोन स्ट्रक्चर दो तरह की होती है, एक स्ट्रक्चर्ड और एक राउंड। अगर आपकी जॉ बोन स्ट्रक्चर राउंड है तो आप ऐसी ग्लासेस पहने जो थोड़ी स्ट्रक्चर्ड हो, और अगर आपकी जॉ बोन स्ट्रक्चर्ड है तो आप ऐसी ग्लासेस पहने जो थोड़ी राउंड हो, क्योंकि it's all about balance. जैसे कि ये फोटोज हैं मेरे दोस्त की। अब देखें दोनों की जो जॉ बोन स्ट्रक्चर है वो ऑलमोस्ट राउंड है, लेकिन एक ने जो स्पेक्स पहनी है वो पहनी है राउंड और जॉ बोन स्ट्रक्चर भी राउंड है, तो उससे क्या हो रहा है कि वो फेस को बैलेंस नहीं कर रही। और वहीं जो दूसरा दोस्त है उसने जो sunglasses पहनी है वो स्ट्रक्चर फेस में पहनी है, यानी कि राउंड थोड़ी कम है, जो उसके फेस को थोड़ा बैलेंस कर रही है। And sunglasses is all about balancing.
तो ये थी वीडियो की हमारे फेस टाइप के हिसाब से हमारे ऊपर कौन सी sunglasses या स्पेक्स अच्छी लगेंगी। आप प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके बताएं आपके इस वीडियो के बारे में क्या व्यूज़ हैं, और इन फ्यूचर आप और ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं Indian men fashion, lifestyle and travel के रिलेटेड, then भाई जो वो यूट्यूब ने रेड कलर का सब्सक्राइब बटन बनाया ना, वो सब्सक्राइब करने के लिए बनाया। क्यों बेचारों की मेहनत को वेस्ट करते हो, सब्सक्राइब करो ना। Myself Rishi Arora signing off and always remember you are awesome, believe that.